जब पंधेरा हो जंगल में शेर खान घुमता है उसके हुराने की ताहड मोबी जुमता है ये है जांगो पूख ये ही है जांगो पूख ये ही है जांगो पूख पागीरा और बलू अपने कर्दब दिखाए ये है जांगो पूख ये ही है जांगो पूख ये है जांगो पूख बरसाद का मौसम सबसे अच्छा होता है सबसे अच्छी गूसबेरी इसी मौसम में मिलती है अब तक एक भी नहीं मिली बलू सबर रखो मोगली टोकरा भर के मिलेगी अच्छा पर फिलाल तर टोकरा तुम्हारी टोपी बन गया बरसात में रास्ता थोड़ा बहुत गीला भी हो जाता है बलू वहां देखो इसी वज़र से अब तक हमें एक देखना भी मत रंगू अरे हाँ याद आया यह तुम्हारा इलाका है और तुम्हारे दोस्त भी आने वाले होंगे हमें माफ करना हम बस यहां से जाही रहें शुक्रिया अच्छा हुआ खुद याद आगे रंगू इतना अकड क्यों रहा है और इसके कौन से दोस्त आने वाले अरे सारस पता नहीं क्यूं रंगू सारस पक्षियों का दीवाना है हर साल जब वो यहां से गुजरते हैं तो वो उनके लिए खाने का इंतजाम करके रखता है खैर छोड़ो वो अजब आ यहां से उपटाँ! पर अजब वोज को वोगैं बवो आयां से फिहां से तो मुद अवर वोगैं गले यहां से उवर्श के पर प्रोव दो रंगा मज़ा आ गया चलो फिर से करते हैं बस बहुत हुआ मोगली हम जाही रहे हैं रंगू तुम्हें परेशान करने का इरादा नहीं है कर भी नहीं पाओगे का शेका और बार उस पहाड़ी से फिसलने का मौका मिल जाए मज़ा जाएगा मुझे तुम सारी गूसबैरी भी दे दो तब भी मैं यह गलती नहीं करूंगा चलो हमें गूसबैरी इकठा करनी है बलू हम अलग अलग जगा ढूनते हैं इससे हमें ज्यादा बैरी मिलेंगी ठ इसे ही वो अपनी टोकरी भरेगा हम उसे वो छीन लेंगे यह जा कह रहा है तुम यहां क्या कर रहे हो तुम यहां क्या कर रहे हो तुम यहां क्या कर रहे हो तुम तो गूसबैरी जुडने का कामिला है ना परी तुम्हें कैसे पता खैर जो भी है मैं कुछ भी कर रो इसे तुम्हें क्या लेना देना ऐसा लगता है यहां कोई अपनी मन मर्जी कर रह है बस पहुंच गए देखो अब आएगा मज़ा अरे वाह यह तुम्हारे लिए नहीं है मुझे यह चाहिए भी नहीं बसकरो कि बेरेश हमारी तो किसमत खुल गई दूर केल बंदर यह वर्नाट में छोट से छेट करके जाली बना दूंगा और तुम फिर पहाडी से फिसनने आये हो मेरे मना करने के बावजूद अरे नहीं हमने तुम्हारे दोस्त देखे हैं तो हमने सूचा उनके बारे में तुम्हें त सारस्पक्षी कहा है इतने दूर वह पक्का इजरार रहे नहीं तो बात यह है कि वह सब के सब जील के पास रुके हुए हैं शायद रास्था बटक गए हैं नहीं यह बिल्कुल सशनी यह भी नहीं पटा था वह यहां आना चाहते हैं वरना में उनकी मदद कर देती वह रास ओ, क्या कह रहे हो, मेरे लिए पार्टी, फिर तो मजा आ जाएगा तुमारी हिम्मत कैसे हुई उसे जूट बोलने की ये तो मेरी आदत है, देखो एक जूट से मुसीबत चुटकी में भाग गरे, चलो अब पार्टी करते हैं नहीं, रुक जाओ अगर नहीं रुके तो क्या होगा हाँ, पर्षता होगे नन्य मुन्य मचलिया, किती डरपोक होती है, तबागी क्या तुमने सारसों को देखा, तेरा भेजा देखा, मैं सारस पक्षियों की बाद कर रहा हूँ यहां कोई सारस पक्षी नहीं आए, तुझे यह किस उल्लू ने कह दिया, मुझे किसी उल्लू ने नहीं, उस मोगली और बंदरिया ने कहा, मोगली मोगली, तुम वापस जाओ और उसे वहीं रोके रखना, मैं जल्दी से वहां पहुचता हूँ और फिर उसे सजा दूँगा तुम से जूट बोलने की, ठीक है, मुझे यकीन है, तुम कुछ ना कुछ करोगे तबाकी, जंगल में ठबाकी तो है, जो कुछ कर सकता है। प्रूल इलो! हा-था-हा-ा耶! ओो, हुो! ये-अ! पैना भाइ Sedart! YE-E-A-YY! प्रूल जाई! शökरिया यह क्या, तुमने तो मेरी दुनिया ही उजार दी, हाँ, यह सब मैने नहीं किया रंगु सच कह रहा हूँ, पर में सब ठीक कर दूँगा, यकीन मानो, दफा हो जाव यहां से, मुझे मेरे दुखों के साथ अकेला छोड़ दो, ठीक है, पर मुझे माफ कर दो, मैं दिल से गह चलो, रुक जाओ, रंगु तुमने इसे बताया नहीं कि मैं इसे सजा देने आ रहा हूँ, यह क्या, मैंने शेरखां को यहां लाने के लिए तो, नहीं कहा था दबाकी, आद देखिये, यह मेरा है, आप जाईए यहां से, शेरखां, तुम दादा बन गए क्या, तभी तो नाजुक पक्षियों को डरा रहे हो, अच्छा, अब सिर्फ तुम पंक खाते हो, या फिर मुझे पकड़ने से कत्रा आते हो, तुझसे कत्रा है मेरी जूती, eeek मेरी जन्त का देखिया, यहां यहां फिर फसाया तबाकी के बच्चे बाल बचे पर मेरा तो कुछ नहीं बचा सब कुछ उजड़ गया मुझे माफ कर दो मैं सफाय कर देता हूं तुम फिक्रमत करो कैसे हो रंगू ये क्या इस बार तुमारी तैयारिया पूरी नहीं लग रही है अरे नहीं तैयारिया तो है पर खाने पिने का इंतर्जाम नहीं हो पाया क्योंकि तुम्हारे लिए कुछ और कर रहा था ये देखो चलो आओ लंबे सफर के बाद तुम्हें उस जगा पर बहु हुः। हुः। चलो चलो बचाएड़ ये अँच मसेदा बलू बलू जल्दी मेरी मदद करो और अपनी बेरिस दे दो मुझे रंगू को देनी है मेरी बेरिस रंगू को दे दू अब ये क्या तमाशा है मोगली लो हो गया सही, रंगू, देखो तुम्हारी बेरीज वापस आ गई, रंगू, इस बार तुमने हमें बहुत मज़ा दिलाया, रंगू, मैं तो कहता हूँ, सबसे बेस्ट था, शुक्रिया, तरसल मैं बहुत दिनों से इसकी तयारी कर रहा था, एक बार तुम भे फिसल के मैंने खुद इखटा की हैं झाल झाल